हेलो बच्चों, वर्कशीट तीस तीन फरवरी के लिए डिसाइड की गई है। यह प्रकाश पाठ से है। इसमें हम आवर्धक लेंस, उत्तल लेंस तथा अवतल लेंस के बारे में पढ़ेंगे। आइए समझते हैं कि आवर्धक लेंस क्या होते हैं। आप यह चित्र देख रहे हैं, इस चित्र में आपको एक लेंस जैसा कुछ दिखाई दे रहा है और जिसमें नीचे चित्र के अक्षर कुछ बड़े होकर दिखाई दे रहे हैं। इसी को हम आवर्धक लेंस कहते हैं। इसी प्रकार का आवर्धक लेंस मनीष अपने दोस्तों के साथ लेकर कॉकरोच के अंगों को देखने के लिए यूज़ कर रहा था। जब उसने देखा तो कॉकरोच के अंग कुछ बड़े दिखाई दे रहे थे और, और आवर्धक लेंस से इसे आसानी से देख पा रहा था, लेकिन बिना आवर्धक लेंस, जिसको मैग्नीफाइंग ग्लास कहते हैं, उसके बिना वह कॉकरोच के अंगों को अच्छे से नहीं देख पा रहा था। आवर्धक लेंस क्या कार्य करता है? यह किसी भी वस्तु के चित्र को या किसी वस्तु को हमें बड़ा करके बड़े रूप में दिखा सकता है। इसीलिए इसका प्रयोग छोटे प्रिंट को पढ़ने के लिए भी किया जाता है। इसका उपयोग चश्मों में, दूरदर्शकों में, सूक्ष्मदर्शियों में भी किया जाता है। लेंस पारदर्शी होते हैं। लेंस के आर पार प्रकाश गुजर सकता है, इसीलिए हम इसको विभिन्न प्रकार से अपने दैनिक जीवन में इस्तेमाल कर सकते हैं। आवर्धक लेंस दो प्रकार के होते हैं, उत्तल लेंस तथा अवतल लेंस। उत्तल लेंस किनारों पर से पतले होते हैं परंतु बीच से मोटे होते हैं। आप देख सकते हैं यह उत्तल लेंस का चित्र है। यह अपने ऊपर पड़ने वाले सारे प्रकाश को एक बिंदु पर केंद्रित कर देते हैं, इसीलिए इन्हें अभिसारी लेंस भी कहते हैं। अभिसारित का अर्थ होता है अंदर की तरफ मोड़ देना। दूसरे प्रकार का लेंस है अवतल लेंस। यह आप इस चित्र में देख सकते हैं, किनारों पर से मोटा होता है परंतु बीच से यह दबा हुआ होता है। आप देख सकते हैं दोनों दोनों तरफ से यह बीच से अंदर की तरफ दबा हुआ है। जब प्रकाश की किरण इस पर गिरती है तो यह प्रकाश की किरण को फैला देते हैं, दूर दूर कर देते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर दूरी कम है लेकिन यहाँ पर दूरी बढ़ गई है और इस चित्र में भी दिया गया है इसी प्रकार से, क्योंकि यह प्रकाश को बाहर की ओर मोड़ देते हैं और प्रकाश की किरणों को दूर दूर कर देते हैं, इसीलिए इन्हें अपसारी लेंस भी कहा जाता है। अब हम लेंस द्वारा बने प्रतिबिंब के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले उत्तल लेंस द्वारा बने प्रतिबिंब को देखते हैं। उत्तल लेंस वास्तविक प्रतिबिंब बनाता है। वास्तविक प्रतिबिंब का अर्थ है ऐसा प्रतिबिंब जो वस्तु का रूप किसी सतह पर या किसी पर्दे पर दिखा सके। आप देख सकते हैं यहाँ पर एक मोमबत्ती रखी हुई है, बीच में अव बीच में उत्तल लेंस है तथा इन दोनों के दूसरी तरफ़ एक चित्र दिखाई दे रहा है जिसमें मोमबत्ती की ज्वाला दिखाई दे रही है। यह उत्तल लेंस लेंस द्वारा मिला प्रतिबिंब है, लेकिन यह ज्वाला उल्टी दिखा रहा है। आइए दूसरे चित्र में देखते हैं। आप यहाँ भली भांति प्रकार देख सकते हैं, ज्वाला बड़ी दिखाई दे रही है। जब हम मोमबत्ती के इसको पास रखेंगे तो हमें जो प्रतिबिंब मिलेगा वह काफी बड़ा मिलेगा। तो आप देख सकते हैं इसकी ज्वाला का आकार और प्रतिबिंब की ज्वाला का आकार दोनों में अंतर है। उत्तल लेंस से प्रतिबिंब वास्तविक और उल्टा मिलता है, लेकिन जब इसे वस्तु के बहुत पास रख देते हैं तो यह आभासी, सीधा और आवर्धित मतलब बड़ा प्रतिबिंब बनाता है। क्योंकि यह वस्तुओं का बड़ा प्रतिबिंब बनाता है, इसलिए इसे आवर्धन के लिए यानी वस्तु के बड़े आकार को देखने के लिए इस्तेमाल करते हैं, इसीलिए आवर्धक लेंस भी कहते हैं। अवतल लेंस सदैव सीधा, आभासी और आकार में प्रतिबिंब से छोटा प्रतिबिंब बनाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये अवतल लेंस है, दूसरी तरफ़ मोमबत्ती रखी हुई है और आप इस लेंस के अंदर ही इसका प्रतिबिंब देख सकते हैं। इस प्रतिबिंब को आप किसी सतह पर या दीवार पर नहीं देख सकते हैं। यह वस्तु के आकार को छोटा कर देता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे मोमबत्ती पीछे से दिखाई दे रही है, मोटी है, जबकि चित्र के अंदर या प्रतिबिंब के अंदर इसका आकार थोड़ा पतला हो गया है। अब हमें प्रश्न उत्तर करने हैं। अवतल, उत्तल तथा अवतल लेंसों में दो अंतर लिखिए। उत्तल लेंस किस प्रकार का होता है? आप ये देखिए चित्र, इसके हिसाब से आप बताइए। उत्तल लेंस किनारों से अपेक्षा बीच में मोटे होते हैं और अवतल लेंस किनारों की अपेक्षा बीच में से पतले होते हैं। एक, यह एक अंतर हो गया। दूसरा अंतर है यह प्रकाश की उत्तल लेंस प्रकाश की किरणों को अभिसरित कर देते हैं, अंदर की तरफ़ मोड़ देते हैं, जैसा कि यहाँ चित्र में दिया है। जबकि अवतल लेंस प्रकाश की किरण को बाहर की ओर मोड़ देते हैं, जैसा इस चित्र में दिया हुआ है। प्रश्न दो, किस प्रकार का लेंस सदैव आभासी प्रतिबिंब बनाता है? अवतल लेंस सदैव आभासी प्रतिबिंब बनाता है, क्योंकि उत्तल लेंस तो दोनों प्रकार के बना सकता है। जब इसको वस्तु से दूर रखा जाता है तो यह वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब बनाता है, लेकिन जब इसे वस्तु के बहुत पास रखा जाता है तो यह आभासी सीधा प्रतिबिंब बनाता है।
प्रश्न तीन, उत्तल लेंस आवर्धक लेंस की भांति उपयोग होता है, सत्य या असत्य? यह कथन बिल्कुल सत्य है, ये यहाँ पर लिखा भी हुआ है। अच्छा बच्चों, आज की वर्कशीट में हमें इतना ही करना है। जल्द ही नेक्स्ट वर्कशीट के सॉल्यूशन के साथ मिलते हैं।